आज के इस वीडियो में hindi का पेपर अपलोड किया गया है, जो composite पेपर है। ये पेपर इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए नहीं है, सेमी इंग्लिश या अलग अदर मीडियम जैसे urdu मीडियम के बच्चों के लिए है। बट इंग्लिश मीडियम के बच्चे वैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ से आपको अनसीन पैसेजेस आ सकते हैं, ग्रामर पार्ट में आपको हेल्प मिलेगा और राइटिंग स्किल पार्ट में आपको हेल्प मिलेगा। और ये कंपैरेटिवली काफ़ी इजी पेपर है, तो आपको इसे सॉल्व करने काफ़ी आसानी रहेगी। तो इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये march 2020 का बोर्ड का पेपर है। सेकेंड और थर्ड लैंग्वेज आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसका पेपर कोड है बी, कैपिटल बी। तो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। इससे पहले चैनल पर हम लोग ने जुलाई का पेपर्स अपलोड कर चुके हैं, hindi का, इंग्लिश मीडियम का, और Sample Paper hindi का अपलोड हो चुका है ऑलरेडी, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ये सूचनाएं हैं जो कॉमन है Hindi lokbharthi के लिए भी और Hindi lokvani के लिए भी। तो ये Hindi lokvani है, तो इसको आपको अच्छे से रीड करेंगे। सूचनाओं के अनुसार गद्य पद्य तथा भाषा अध्ययन व्याकरण की कृतियों में आवश्यकता के अनुसार आकृतियाँ में ही उत्तर लिखना अपेक्षित है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जो एक्टिविटी वाले क्वेश्चन है उसको आप लोग पेन से ड्रॉ करेंगे और प्रॉपर अगर स्क्वायर बॉक्स है तो स्क्वायर बनाएंगे, रेक्टेंगल बॉक्स है तो रेक्टेंगल बनाएंगे आप लोग, सर्कल है तो सर्कल बनाएंगे। अगर ऐसा नहीं करते तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे वहाँ पर। सभी आकृतियों के लिए पेन का ही प्रयोग करें। हर पेपर में ये इंस्ट्रक्शन क्लियर रहने के बाद भी बच्चे पेंसिल से ड्रॉ करते हैं। रचना विभाग में पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखने के लिए आकृतियों की आवश्यकता नहीं है। राइटिंग स्किल पार्ट में जो क्वेश्चन दिया गया है उसमें क्वेश्चन आपको नहीं लिखना है। तो इसका मतलब बाकी जगह पे लिखना है नहीं, इसका मतलब है कि वहाँ पर बिल्कुल नहीं लिखना है। और बाकी जगह में भी बहुत सारी जगह पे आपको क्वेश्चन नहीं लिखना होता है। सिर्फ ग्रामर का जो रहता है, तो समानार्थी विरुद्धार्थी, तो वहाँ पर क्वेश्चन लिखना थोड़ा अच्छा है। शुद्ध स्पष्ट एवं सुवाच्य लेखन अपेक्षित है। ठीक है, ये तो खाली इंस्ट्रक्शन थे। क्लीन हैंडराइटिंग विदाउट मिस्टेक्स आपको लिखना है। तो फर्स्ट पार्ट जो है गद्य पार्ट है, टेक्सचुअल पार्ट ट्वेल्व मार्क्स का। यहाँ पे एक पैसेज दिया हुआ ये सीन है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप लोग व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कीजिए, आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। इसके बेस पे आप लोग इसे सॉल्व करेंगे। आकृति पूर्ण कीजिए, बहुत सिंपल सा march 2020 का बोर्ड का पेपर है ये। नेक्स्ट सेकंड पैसेज, तो दो एक्टिविटी थी यहाँ पर, और जो थर्ड जो था वो पर्सनल रिस्पांस क्वेश्चन था, जिसको आपको 25 टू 30 वर्ड्स में लिखना है। ये काफ़ी सिंपल है। नेक्स्ट आ ये भी सीन पैसेज है, आपके सामने पैसेज दिया हुआ है। ये एक स्टूडेंट का पेपर है, इसलिए इसने यहाँ पे आंसर मैप किया हुआ है।
यहाँ पे उसके बेस पे दो सिंपल क्वेश्चन रहते हैं और नेक्स्ट जो लास्ट क्वेश्चन है थर्ड वन, ये सिर्फ पर्सनल रिस्पॉन्स है। ये सब क्वेश्चन को हम लोग डिटेल में सॉल्व करेंगे, इसके आंसर शीट भी सॉल्व करेंगे ऑनलाइन जब भी पॉसिबल रहा। बट ये सब पेपर्स बच्चों को सेल्फ स्टडी के लिए है, आप लोग आंसर्स के लिए रिक्वेस्ट नहीं करना, ये सब सेल्फ स्टडी के लिए है। आपको खुद से जहाँ तक हो सके इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट पार्ट पद्य पार्ट, जो कविता का पार्ट होता है आप लोग का एट मार्क्स के लिए। कविता आप लोग देख सके कितनी स्मॉल कविता आई थी यहाँ पर, उसके बीच में टू टू मार्क्स के दो क्वेश्चन। लास्ट जो कविता है वो भी यहाँ पे दी गई है, उसके बेस पे यहाँ पे कुछ एक्टिविटी है। ओके, तो सेकंड जो क्वेश्चन है यहाँ पर भी वो पर्सनल रिस्पॉन्स के क्वेश्चन है। अंतिम चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए, या शुरू की पांच पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए, या कोई पंक्तियाँ दी गई रहेंगी आपको उसका अर्थ लिखना है। तो इस तरह से आपका ट्वेंटी मार्क्स का पेपर कंप्लीट होता है। ट्वेल्व प्लस एट ट्वेंटी मार्क्स, मतलब फिफ्टी परसेंट आपको जो पेपर रहता है वो टेक्सचुअल रहता है, और नेक्स्ट फिफ्टी परसेंट जो है राइटिंग स्किल और ग्रामर पार्ट पे रहता है। इसको नॉन टेक्सचुअल नहीं बोलेंगे, टेक्स्ट बुक अगर आप लोग अच्छे से करेंगे तो ऑलमोस्ट ये जो नेक्स्ट फिफ्टी परसेंट है वो टॉपिक भी उसमें कवर हो जाता है। सूचना के अनुसार कृत्य कीजिए, इसको थोड़ा हम लोग फास्ट ले रहे हैं। नेक्स्ट टाइम पे हम लोग मानक वर्तनी क्या है और अव्यय का अर्थपूर्ण वाक्य में प्रयोग कैसा करते हैं, इसके लिए अलग वीडियो बनने वाला है। तो ये सिर्फ बच्चों को सेल्फ स्टडी के लिए क्वेश्चन पेपर देना था, इसके लिए इसको थोड़ा फास्ट फास्ट ले रहे हैं हम लोग। ये मुहावरे का अर्थ लिख के वाक्य में प्रयोग करना है या फिर बस इसको चेंज करना है। याद ताज़ा हो गई तो यादों में जाग उठना है या नाक सौ भिगोना है, तो उसको आपको रिप्लेस करना है उस हिसाब से। काल भेद पहचाने तथा काल परिवर्तन करना, टेंस पहचानना है आपको, भूतकाल, वर्तमान काल या भविष्य काल, उसके हिसाब से उसको लिखना है। यहाँ पे काल परिवर्तन करना सब में आसान जो रहता है काल परिवर्तन में वो है भविष्य काल। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑप्शन दिया गया है, तो बेटर यही है कि भविष्य काल वाला आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करें। वाक्य भेद तथा वाक्य परिवर्तन परिवर्तन प्रश्नार्थक वाक्य है, आदानार्थी है, वो सब आपको यहाँ पे लिखना होता है। लास्ट विभाग फोर ट्वेल्व मार्क्स का आपका रचना विभाग, राइटिंग स्किल पार्ट, उपयोजित लेखन। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो पत्र लेखन है, सीन या अनसीन, दो पत्र आते हैं आपको और दोनों में से आपको लिखना है, फॉर्मल और इनफॉर्मल के हिसाब से लिखना है। तो अथवा लिखा हुआ है यहाँ पे, तो कंटेंट सेम रहेगा।
पुस्तक मंगाने वाला कंटेंट है यहाँ पे। नेक्स्ट कहानी लेखन। देखो बोर्ड में कितनी सिंपल सी कहानियाँ दी। एक आलसी किसान, अमीर होने का सपना, साधु के पास जाना, गुप्त धन की जानकारी पूछना, साधु को कहना गुप्त धन खेत में, किसान द्वारा रोज़ खेत को खोदना, धन का ना मिलना, किसान का नाराज़ होना, निराश होना, बरसात के दिनों में बीज डालना, अच्छी फसल, किसान के पास अच्छा धन, शीर्षक और सीख। तो शीर्षक जो है यहाँ लिखा हुआ है, बट आपको वो टाइटल जो है स्टार्टिंग में देना होता है, ओके। और सीख देना भी कंपलसरी है। तो इस पर आपको फोर मार्क्स मिलेंगे। और उसके नीचे वाला क्वेश्चन बहुत सिंपल है, ये चार प्रश्न तैयार करना है। मैं हमेशा बच्चे लोग को यही प्रेफर करता हूँ कि स्टोरी से अच्छा आपकी मार्क्स स्कोरिंग जो है वो यहाँ पर है, मराठी के अंदर भी के पैसेज रीड करके उसमें से चार ऐसे क्वेश्चन फ्रेम करना है जिसके आंसर एक एक वाक्य में हो। लास्ट क्वेश्चन निबंध लेखन, जो Hindi Lokbharti में एट मार्क्स का आता है, यहाँ पे सिर्फ फोर मार्क्स का है। जब मैं मैं पेड़ बोल रहा हूँ तो ये एक आत्मकथा है। नेक्स्ट अनुशासन का महत्व, ओके, डिसिप्लिन का इम्पोर्टेंस। तो ये पेपर आप लोग उसको अच्छे से सॉल्व करो। ये हम लोग की वेबसाइट जो है इस पर लिखा हुआ है, वहाँ पर भी पेपर अपलोडेड है, आप लोग वहाँ से रेफ़र कर सकते हैं इसको। आगे चल के भी वीडियोस अपलोड होते रहेंगे रेगुलर बेस पे। बीच में थोड़ा गैप हो गया था, बट अब रेगुलर बेस पे जूम मीटिंग्स और पेपर सॉल्व होते रहेंगे। टाइम बहुत कम बाकी है, आप लोग की प्रिपरेशन उस टाइम से पहले अच्छे से हो जाना चाहिए, ठीक है। पेपर के ऊपर कोई डाउट है आपको तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर आप लोग व्हाट्सएप के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं, बट वो सिर्फ व्हाट्सएप मैसेज रहना चाहिए, कॉलिंग उस नंबर पर बिल्कुल नहीं करना। वो नंबर ऑफिशियली सिर्फ इस चैनल के लिए लिया गया है।